सो uh, आज का हमारा एजेंडा है tally 3.0 में न्यू रिलीज में क्या न्यू फीचर्स है वो अपडेट हुए हैं। आज हम वन बाय वन tally में लाइव देखने वाले हैं। सो न्यू और best features handling multi GSTN. अभी आप एक सिंगल company में ही Multi-GSTIN को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और वही ब्रांच वाइज GST file भी tally tally prime 3.0 में आप Multi-GSTIN features का यूज करके एक ही सिंगल company में मल्टीपल रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सेकेंड फीचर्स हम देखने वाले हैं पेमेंट रिक्वेस्ट। अभी आप tally से ही payment links and QR QR code share कर सकते हैं using Tally Prime of gateway. हमारा थर्ड फीचर्स है एनहांस GST रेट और एचएसएन सेटअप। हम देखेंगे कि मल्टीपल सोर्सेज के थ्रू GST रेट और एचएसएन सेटअप कैसे करेंगे। हमारा फोर्थ है enhancement to voucher numbering. Tally 3.0 में वाउचर नंबरिंग को भी एनहांसमेंट किए हैं, वो भी आज हम जानेंगे। हम देखने वाले हैं कि एडवांस कॉन्फ़िगरेशंस जो tally ने किए हैं, tally ने एडवांस फिल्टर्स भी उसमें हमें इंक्लूड किए हैं, वो भी हम जानेंगे कि एडवांस फिल्टर हमें कैसे हेल्पफुल होने वाले हैं। Enhance and improve GST reporting. Tally ने GST रिपोर्टिंग में भी अपडेटेशन दिए हैं, आज हम वो भी जानेंगे। Last but not least GSTR one, GSTR two A और GSTR-2B का Reconciliation आप अभी tally के थ्रू कर सकोगे। तो हम वन बाय वन tally ये जो पॉइंट्स है वो हम डिस्कस करेंगे और tally में लाइव जानेंगे कि वो कैसे ग्रो थ्रू होंगे। सो मूव करते हैं next slide. Tally Prime 3.0 beta version में अपडेट होने के लिए आपका जो टीएसएस सब्सक्रिप्शन है वो वैलिड होना है। आपको ये इंश्योर करना है कि ये एक्टिव होने से पहले आपका लाइसेंस है वो एक्सपायर नहीं है। तो हमारा फर्स्ट पॉइंट हम देखेंगे कि मल्टीपल GST रजिस्ट्रेशन हम कैसे करने वाले हैं और ये कैसे एक सिंगल company में Multi-GSTIN को हम क्रिएट करेंगे। तो एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारी जो मेन company है वो मुंबई की है, महाराष्ट्र की है और हमारे अक्रॉस द इंडिया में ब्रांचेस है। ओके, तो उस वे से हम tally 3.0 में एक ही सिंगल company में Multi-GST रजिस्ट्रेशन को क्रिएट करेंगे। हम देखेंगे कि वो ट्रांजैक्शन कैसे रिकॉर्ड होगा।
और वही सिंगल रजिस्ट्रेशन से GST फाइलिंग कैसे होगा और वो GST फाइलिंग के लिए हम फाइल्स कैसे एक्सपोर्ट करेंगे, आज हम सभी लाइव जो ये वन बाय वन है वो हम Tally में देखेंगे। तो Multi-GSTIN features का यूज़ करने के लिए आपको F11 में एक ऑप्शन दिया है। टैक्सेशन पार्ट में एक ऑप्शन है enable goods and service tax GST, ये ऑप्शन को हमें यस करना है। जैसे ही आप यस करोगे आपको एक स्क्रीन पॉपअप होगी। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि मैंने ऑलरेडी बहुत सारे रजिस्ट्रेशन यहाँ पे क्रिएट किए हुए हैं, जैसे दिल्ली, कर्नाटका, केरला। तो हम यहाँ पे एक जो रजिस्ट्रेशन है, जो ब्रांच है वो क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे आपको एक क्रिएट ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे हमें एंटर कर लेना है और हमारा जो भी ब्रांच है उसका स्टेट हम सिलेक्ट कर लेंगे। वो स्टेट के GST रिलेटेड जितने भी डिटेल्स है हम यहाँ पे पुट कर लेते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे जो मेरे ब्रांच वाइज GSTN था वो ऐड कर लिया है। मैंने रजिस्ट्रेशन नेम अलॉन्ग विथ आपकी सारी डिटेल्स है वो ब्रांच वाइज जैसे ई इनवॉइसिंग, ई वे बिल, वो सारी एप्लीकेबल डिटेल्स को यहाँ पे पुट करके आपको ये कॉन्फ़िगरेशन को कंट्रोल ए करके सेव कर लेना है। ओके, जैसे ही मैंने सेव किया आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जो मेरा गुजरात रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। इट मीन्स मैंने यहाँ पे एक ही सिंगल company में ब्रांच ब्रांच वाइज रजिस्ट्रेशन यहाँ पे मैंने किए है और कंपनियाँ मैंने क्रिएट की है। यही कॉन्फ़िगरेशन को कंट्रोल ए करके हम सेव कर लेंगे। इसी के थ्रू आप मल्टीपल GSTN रजिस्ट्रेशन के साथ आप वाउचर टाइप्स में भी अलग-अलग सीरीज क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि आ, मैंने यहाँ पे वाउचर नंबर्स जो है और जो मेरे वाउचर नंबर्स की सीरीज है वो वहाँ पे आपको चेंजेस दिख रहे होंगे। इट मीन्स यहाँ पे मैंने कर्नाटका, तेलंगाना, गुजरात आ, उस ब्रांच वाइज मैंने ये वाउचर नंबरिंग सीरीज को क्रिएट किया है। एक वाउचर जो सीरीज है हम वो गुजरात में क्रिएट करेंगे और हम देखेंगे कि वो कैसे होगा। तो वो क्रिएट करने के लिए आपको चार्ट ऑफ अकाउंट्स में चले जाना है। चार्ट ऑफ अकाउंट्स में जाने के बाद आपको वाउचर टाइप्स, और जिस वाउचर टाइप्स के लिए आपको क्रिएट करना है उसे आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पे अल्टर मोड पे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, define multiple numbering series for vouchers. वो ऑप्शन जैसे ही आप येस करोगे आपको यहाँ पे डिफॉल्ट सीरीज के बारे में पूछेंगे। जैसे मैंने आपको बताया, मैंने कर्नाटका और तेलंगाना की सीरीज डिफाइन की है, वैसे सिमिलर वैसे मैं गुजरात के लिए भी वो सीरीज क्रिएट करूँगी। तो हम क्रिएट सीरीज को हम एंटर कर लेते हैं और यहाँ पे हम टाइप करेंगे गुजरात सीरीज। जो भी आपको मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग आपके डेटा की वे से या वाउचर टाइप की वे से आपको रखना है आप रख सकते हैं। हम यहाँ पे ऑटोमेटिक मैनुअल ओवरराइड रखेंगे और एडिशनल डिटेल्स को भी हम यहाँ पे इंटर करेंगे। ओके, तो जैसे ही मैंने सीरीज की मेरे वाउचर टाइप की, यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली गुजरात सीरीज जो है वो मैंने यहाँ पे क्रिएट कर ली है। यही कॉन्फ़िगरेशन को हम कंट्रोल ए करके सेव कर लेते हैं। तो हमने ये देखा कि हमने एक गुजरात, एक सिंगल कंपनी में ही एक गुजरात ब्रांच क्रिएट की, उसी के सेल्स वाउचर टाइप में हमने एक सीरीज क्रिएट की। अभी हम एक ट्रांजैक्शन को पास करेंगे और देखेंगे कि वो कैसे पास होगा। तो एक ट्रांजैक्शन को पास करने के लिए वाउचर्स में एंटर कर लेते हैं। तो जैसे ही एंटर किया यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा कि कर्नाटका रजिस्ट्रेशन है और यहाँ पे मेरी सीरीज भी कर्नाटका सीरीज की है। हमें पास करना है एंट्री गुजरात ब्रांच में, राइट। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया गया है एफ थ्री कंपनी। जैसे ही आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे आपके ब्रांच वाइज जो आपने रजिस्ट्रेशन किए होंगे वो आपको यहाँ पे शो होंगे। तो हमें गुजरात रजिस्ट्रेशन में पास करना है तो हम गुजरात रजिस्ट्रेशन को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही आप सिलेक्ट करोगे आपने जो वाउचर टाइप्स में सीरीज क्रिएट की होगी वो पॉपअप यहाँ पे शो होगा। तो आपको गुजरात सिलेक्ट कर लेना है क्योंकि हम गुजरात ब्रांच में कर रहे हैं। तो जैसे ही मैंने एंटर किया और मेरी सीरीज मैंने सिलेक्ट की, ऊपर देखिए जीएसटी रजिस्ट्रेशन गुजरात रजिस्ट्रेशन यहाँ पे सिलेक्ट हुआ। उसी के साथ मेरी सेल्स में मैंने जो वाउचर सीरीज डिफाइन की थी वही यहाँ पे आपको शो हो रही है। तो एक ट्रांजैक्शन हम पास करेंगे। यहाँ पे पार्टी सिलेक्ट करके सारी जो डिटेल्स है मैं यहाँ पे पुट कर लेती हूँ। क्वांटिटी एंटर कर लेंगे, रेट डिफाइन करके ट्रांजैक्शन को पास कर लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए सिंपल वे से जैसे हम नॉर्मली ट्रांजैक्शन को पास करते हैं, मैंने कर लिया और कंट्रोल ए करके मैंने यहाँ पे ट्रांजैक्शन को सेव कर लिया है। डे बुक से हम चेक करेंगे कि हमारी जो हमने क्रिएट की हुई एंट्री है, जो हमने ट्रांजैक्शन को पास किया, वो हमें यहाँ पे ऐसे शो हो रही है। तो हमें यहाँ पे तुरंत पता चल रहा है कि ये जो है वो मेरे कर्नाटका ब्रांच की है, सेकेंड है मेरी गुजरात ब्रांच की है। वैसे ही आप अलग-अलग वाउचर टाइप्स में अलग-अलग ब्रांचेस वाइज सीरीज को डिफाइन कर सकते हैं। तो Tally 3.0 में multi GST multi GSTN with multi series आप अलग-अलग वाउचर टाइप्स में क्रिएट कर सकोगे। तो ये एक मेन फीचर्स 3.0 में ऐड हुआ है। तो मुझे पहले जब भी हम ओल्डेस्ट वर्जन में GSTN को मल्टी रजिस्ट्रेशन करते थे तो हमें सिंगल सिंगल company क्रिएट करनी पड़ती थी, पर अभी Tally 3.0 में हमें ये करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। हम हमारी एक सिंगल company में ही हम हमारे जो ब्रांचेस है वो रजिस्ट्रेशन करके हम इजी वे से वो ट्रांजैक्शन को पास कर सकते हैं। इसी वे से जब हम ये मल्टी GSTN रजिस्ट्रेशन करेंगे तो GST फाइलिंग कैसे करेंगे तो हम जानेंगे। तो display more reports, GST reports, okay. तो यहाँ पे आपको GST रजिस्ट्रेशन में ऊपर ऑल रजिस्ट्रेशन शो हो रहा होगा। इट मीन्स यहाँ पे मेरे इंक्लूडेड जो सारे मेरे मेन ब्रांच है और उसके साथ जो भी मैंने ब्रांच यहाँ पे क्रिएट की है वो ब्रांच का सारा इंक्लूड डेटा मुझे यहाँ पे शो हो रहा है। बट अगर मुझे सिंगल रजिस्ट्रेशन वाइज भी देखना है तो आपको F3 करना है। F3 करके गुजरात, तो यहाँ पे मुझे गुजरात सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ऊपर शो हो रहा होगा कि ये सिर्फ मेरा गुजरात रजिस्ट्रेशन का है, इसमें कोई ट्रांजैक्शन अभी पास हुए नहीं है, इसलिए यहाँ पे ये आपको ब्लैंक दिखाई दे रहा है। तो इसी वे से आप सिंग मल्टी ब्रांच में भी सिंगल सिंगल ब्रांच को एंटर करके आप अपना GST फाइलिंग इजी वे से कर सकते हो। ओके, तो Tally 3.0 ने मल्टी GST को अ, बहुत इजी वे से बनाया है, आप इजीली उसे यूज कर सकोगे। अ, आपको एक स्क्रीन पे अ, एक पोल ओपन होगा अ, जिसमें आप अगर मल्टी GSTN है, आप ब्रांच वाइज डील करते हो तो आप उस ऑप्शन को येस या नो कर सकते हो।
Thank you so much for your response. हम मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड। तो हमने देखा कि मल्टी जीएसटीएन रजिस्ट्रेशन कैसे होगा। मूव uh, करते हैं नेक्स्ट स्लाइड और सेकेंड फीचर्स देखेंगे। Payment request. Uh, best features in Tally 3.0 is a payment request. Okay, अभी Tally से ही आप क्यूआर कोड और पेमेंट लिंक जनरेट कर सकते हो यूजिंग अ पेमेंट गेटवे और UPI. डिजिटल पेमेंट के साथ आप अपने कस्टमर से इजी वे से और क्विक वे से पेमेंट को सेटल कर सकते हैं। uh, हमें सिर्फ एक मर्चेंट प्रोफाइल क्रिएट करना है। मर्चेंट प्रोफाइल क्रिएट करते ही वो हमें वन टाइम ही करना है। तो हमें पे यू, रेजर पे या पेमेंट के थ्रू जो भी हम मर्चेंट प्रोफाइल क्रिएट करेंगे, uh, वही क्रिएट करते समय हम जब ट्रांजैक्शन पास करेंगे तो ट्रांजैक्शन पास करने के बाद आप अपने कस्टमर्स को directly within a few minutes में क्यूआर कोड और लिंक आप शेयर कर सकते हो। तो हम ये पूरा Tally में देखेंगे कि वो कैसे ऑप्शंस दिए हैं और वो कैसे वर्क करेगा, राइट। तो पेमेंट रिक्वेस्ट का ऑप्शन एनेबल करने के लिए आपको F11 में चले जाना है। F11 में आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया है अदर्स में enable payment request to share payment links and QR code. वो ऑप्शन आप जैसे ही येस करोगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि मैंने already list of merchant profiles create किए हुए हैं। ओके, तो अगर आपको कोई न्यू मर्चेंट प्रोफाइल क्रिएट करना है, आपको यहाँ पे क्रिएट पे एंटर कर लेना है। आपका जो भी मर्चेंट प्रोफाइल का नेम है आपको यहाँ पे नाम नेम मेंशन कर देना है। जैसे ही आप एंटर करोगे आपको लिस्ट ऑफ पेमेंट मेथड्स यहाँ पे एक स्क्रीन साइड में पॉपअप होगा। जो भी आपको मर्चेंट प्रोफाइल करना है, जो भी गेटवे आपको पेमेंट के लिए यूज करना है, जैसे पे यू है, रेजर पे है, UPI है, Paytm है, वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको आपका UPI आईडी है या मर्चेंट आईडी है, ये आपको सिलेक्ट करके सेव कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक जो प्रोफाइल है वो क्रिएट किया हुआ है जो रेजर पे का है। तो मैंने यहाँ पे मेरे मर्चेंट प्रोफाइल का नेम एंटर किया हुआ है। जो मेथड मुझे यूज़ करनी है वो मेथड को मैंने सिलेक्ट किया हुआ है और जो रिलेटेड इंफॉर्मेशन है merchant ID, registration email ID, ये सारा इंफॉर्मेशन को पुट करके हमें सेव कर लेना है।
तो आप एक ही नहीं कि रेजर पे नहीं, अगर यहाँ पे आप देख पा रहे होगे मैंने UPI का भी मर्चेंट प्रोफाइल क्रिएट किया हुआ है। तो इस वे से आप अपने जितने भी गेटवे है आप उसे मर्चेंट प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। तो हमने देखा कि मैंने रेजर पे है, सेकंड मैंने यहाँ पे UPI भी किया हुआ है। तो जो इंफॉर्मेशन है वो मैंने पुट करके नॉर्मली कॉन्फ़िगरेशन को सेव कर लिया है। तो यही मर्चेंट प्रोफाइल का यूज करके हम एक लिंक और हम एक क्यूआर कोड भी जनरेट करेंगे। तो ये सारे कॉन्फ़िगरेशन को सेव कर लेना है। हम एक ट्रांजैक्शन को पास करेंगे और वही ट्रांजैक्शन को पास करते हुए क्यूआर कोड और लिंक को जनरेट करेंगे। यहाँ पे मैंने पार्टी सिलेक्ट कर ली है और सिंपल वे से ट्रांजैक्शन को पास करते हैं। और जैसे ही आप ट्रांजैक्शन पास कर रहे हो, पास जैसे ही आप एक्सेप्ट करोगे, ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करोगे, एक स्क्रीन पे एक पॉपअप आएगा, do you want to generate payment link और क्यूआर कोड। मीन्स हमने ये प्रोफाइल बनाया हुआ है और आपके लेजर में आपके जो पार्टी है उसका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी होना ज़रूरी है। वो पुट करने के बाद जैसे ही आप ट्रांजैक्शन को पास करोगे और वो ट्रांजैक्शन को सेव करोगे तो आपको एक पॉपअप आएगा। तो ये पॉपअप हमें येस करना है। जैसे ही आप येस करोगे आपको यहाँ पे एक जनरेट पेमेंट लिंक करके पॉपअप ओपन होगा। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे जो मेरा मर्चेंट प्रोफाइल है। यहाँ पे आप अगर आपको UPI उनको सेंड करना है तो जो आपने प्रोफाइल्स क्रिएट किए होंगे वो प्रोफाइल को सिलेक्ट कर लेना है, एंटर करना है। तो इससे ही आपके जो क्लाइंट है या आपके कस्टमर है उनको ईमेल या एसएमएस भी जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे जो मेरी पार्टी है वो यहाँ पे आपको नाम दिखाई दे रहा होगा, मोबाइल और ईमेल आईडी जो मेरे मास्टर्स में मैंने पुट किए हैं। एक्सपायरी, आप यहाँ पे एक्सपायरी भी डिफाइन कर सकते हो कि जो आप पेमेंट लिंक और क्यूआर कोड सेंड कर रहे हो या एसएमएस, तो वो कितने दिन तक एक्सपायर उनको होना है। और जो भी ट्रांजैक्शन में आपने अमाउंट लिया होगा वो अमाउंट यहाँ पे आपको पॉपअप होगा। जैसे ही आप एंटर करोगे यहाँ पे देखिए मेरा जो लिंक है और मेरा क्यूआर कोड है वो जनरेट हो गया है। तो आपको एक यहाँ पे पॉपअप देगा कि सक्सेसफुली हो गया है। तो ये ट्रांजैक्शन में हमने किया था, तो हम एक प्रीव्यू देखेंगे, प्रिंट प्रीव्यू कि वो कैसे शो होगा।
तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो मेरे रेजर पे की लिंक है वो भी यहाँ पे ओपन हुई है और जो मेरा क्यूआर कोड है वो भी हमें यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस सिंपल वे से फ्यू स्टेप से ही आप क्या कर पाओगे कि आप अपने जो कस्टमर्स है या क्लाइंट है उनको पेमेंट सेटल करने के लिए इजी वे से क्यूआर कोड और लिंक आप शेयर कर सकते हो। तो जैसे ही हमने देखा था कि जो भी क्लाइंट होगा जिन्होंने अपने नंबर्स और ईमेल आईडी यहाँ पे पुट किए होंगे, उनको एक एसएमएस भी जाएगा और मेल आईडी पे मेल भी वही विद इन अ सेकेंड्स में चला गया होगा। ओके तो ये हमने देखा कि एक सिंगल ट्रांजैक्शन में हम कैसे क्यूआर कोड और लिंक जनरेट करेंगे। हाँ, हमें जब ट्रांजैक्शन हमने पास कर लिया और हमें तभी क्यूआर कोड और लिंक जनरेट नहीं करना है तो आप Tally के कोई भी स्क्रीन से क्यूआर कोड और पेमेंट लिंक है वो जनरेट कर सकते हैं। तो वो कैसे होगा? एक्सचेंज में एक ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे देखिए payment gateway generate payment link QR code, other select कर लेना है। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे UPI करना है तो UPI और पार्टी सिलेक्ट कर लेना है। तो जो प्रीवियस बिल का जो अमाउंट होगा तभी आपने नो कर दिया होगा तो वही अमाउंट आपको यहाँ पे शो होगा और जैसे ही आप एंटर करोगे तो क्यूआर कोड आपका सक्सेसफुल जनरेट हो गया। तो आप इजी वे से Tally के कोई भी स्क्रीन से एक्सचेंज में के ऑप्शन को यूज करते हुए आप अपना क्यूआर कोड और पेमेंट लिंक जो है वो जनरेट कर सकोगे। तो ये हमने एक ट्रांजैक्शन वाइज देखा। अभी हम देखेंगे कि जो हमारे लीजर वाइज आउटस्टैंडिंग है वो आउटस्टैंडिंग में भी हम हमारा क्यूआर कोड और लिंक जो है वो जनरेट कर सकते हैं। तो display more settings, statement of accounts और आउटस्टैंडिंग में चले जाते हैं, लेजर सिलेक्ट कर लेते हैं, एस एन पी एंटरप्राइज। अभी ये मेरा लेजर का आउटस्टैंडिंग है। हम, हम यही एक प्रीव्यू देखेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे कैसे क्यूआर कोड और लिंक सिलेक्ट होते हैं। तो यहाँ पे देखिए generate payment link QR code, वही जो पॉपअप है वो यहाँ पे ओपन हुआ है। जैसे ही एंटर करोगे यहाँ पे आपको एक समरी दिखा देगा कि इतने जो है वो जो एस एन पी का पेमेंट का है वो सक्सेस हो गया है। जो आउटस्टैंडिंग है वो आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट पे भी आप अपना क्यूआर कोड और लिंक सेंड कर सकते हैं। तो इस इजी वे से आप अपने आउटस्टैंडिंग भी क्लियर कर सकते हैं with payment link with QR code.
तो हमने थ्री वे से जाना। एक तो लेजर वाइज हम जब एंट्री पास करेंगे तभी क्यूआर कोड और लिंक कैसे शेयर होगा। हम Tally के कोई भी स्क्रीन से एक्सचेंज ऑप्शन का यूज करते हुए भी पेमेंट और क्यूआर कोड जनरेट कर पाएँगे। और आउटस्टैंडिंग जब हम लेजर वाइज सेंड कर रहे हैं तो हम तभी भी अपना क्यूआर कोड और लिंक हम क्लाइंट को शेयर कर सकते हैं। मूव करेंगे थर्ड पार्ट पे। Specifying GST rate and HSN details. तो इन Tally 3.0 अभी आप टैक्स रेट को मल्टीपल लेवल पे डिफाइन कर सकते हो। सो लेट्स सी कि कैसे हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो एक एग्जांपल लेंगे कि आप मान लीजिए कि हमारा, हम जो आप स्टॉक आइटम है वो आप मल्टीपल एचएसएन स्टॉक आइटम है उसमें आप डील कर रहे हो, जिसका GST रेट पर्टिकुलर कोई एक वन है। तो Tally 3.0 में हमें सोर्सेज के थ्रू यहाँ पे ये दिए हैं कि आप GST रेट है वो मल्टीपल लेवल पे और एचएसएन भी है जो आप मल्टीपल लेवल पे डिफाइन कर सकते हैं। ओके, तो ओल्डेस्ट वर्जन में कैसे होता था, इफ अगर मेरा GST रेट कोई पर्टिकुलर परसेंट है, ओके, जैसे 18% और मेरे एचएसएन है वो स्टॉक आइटम वाइज में मल्टीपल है, तो उसे डिफाइन करना बहुत डिफिकल्ट होता था। बट अभी Tally 3.0 में इस डिफिकल्टी को भी इजी वे से यहाँ पे उन्होंने सॉल्यूशन दिया है। तो वही सेट रेट को कॉन्फ़िगरेशन को यस करने के लिए हमें F11 में चले जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया है set alter company GST rate and other details, taxation में वही ऑप्शन को हमें यस करना है। तो यहाँ पे आपको GST rate and other details का पॉपअप होगा। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि HSN SSC related details और GST डिटेल्स। तो हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेंगे, हम एचएसएन है वो हमने यहाँ पे डिफाइन नहीं करेंगे और GST रेट हम company लेवल पे डिफाइन करेंगे, क्योंकि मैं पर्टिकुलर मल्टीपल स्टॉक आइटम में डील कर रहे हैं जिसका एचएसएन है वो मल्टीपल है बट GST रेट है वो पर्टिकुलर कोई एक है। ओके, तो इस सिनारियो से लेके आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि GST रेट एंड अदर ये जो एचएसएन सेटअप है वो कैसे होगा। तो यहाँ पे एचएसएन एसएससी में हम नॉट डिफाइन कर लेते हैं। इसी के साथ जब भी आप कोई भी चेंजेस कर रहे हो रिलेटेड GST या एचएसएन रिलेटेड, तो आपको इफेक्टिव डेट यहाँ पे पूछेगा। तो आपके जो प्रीवियस जो एंट्री या ट्रांजैक्शन आपने पास किए हैं उसमें कोई भी डिफरेंशिएस या कोई भी डिफिकल्टीज नहीं आएगी। आपने जो डेट यहाँ पे एप्लीकेबल करोगे वही डेट से ये एप्लीकेबल हो जाएगा। तो हम यहाँ पे एचएसएन को नोट डिफाइन कर रहे हैं और GST रेट को।
स्पेसिफाइड डिटेल्स यह करके रेट को यहाँ पे सेव कर लेते हैं। तो एक स्टॉक आइटम को क्रिएट करेंगे, वो स्टॉक आइटम में भी एचएसएन और टैक्स को हम डिफाइन करेंगे, फिर हम एक ट्रांजैक्शन पास करेंगे तो एक क्लियर पिक्चर हो जाएगा कि वो कैसे होगा। तो यहाँ पे क्रिएट स्टॉक आइटम को सिलेक्ट कर लेते हैं। स्टॉक आइटम के रिलेटेड सारे इंफॉर्मेशन यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो जैसे ही एचएसएन रिलेटेड यहाँ पे आएगा तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि जो मेरा एचएसएन है यहाँ पे कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, पर अगर आप GST रेट देख पा रहे होगे तो आपको एक सोर्सेस यहाँ पे बता रहा है कि ये जो GST रेट है वो कौन से सोर्स से यहाँ पे कैच हो रहा है। तो सोर्सेस ऑफ डिटेल्स company, क्योंकि हमने company के मास्टर्स में ये जो GST रेट है वो एप्लीकेबल किया था। तो सिमिलर वे से हम एचएसएन है वो स्टॉक आइटम में डिफाइन करेंगे। तो स्पेसिफाइड डिटेल्स हियर करके हम जो एचएसएन है यहाँ पे पुट कर लेते हैं। ओके, तो इस इजी वे से आप क्या कर सकते हो, मल्टीपल स्टॉक आइटम में multiple HSN wise set set कर सकते हो विथ सोर्सेज के साथ। तो ये सारी डिटेल्स को हम सेव कर लेते हैं और वही स्टॉक आइटम को यूज करते हुए हम एक ट्रांजैक्शन पास करेंगे। क्वांटिटी और रेट पुट कर लिया है। तो जैसे ही आप एंटर करोगे ट्रांजैक्शन में आपको एक पॉपअप होगा GST rate and related details. तो यहाँ पे देखिए आपको एक GST रेट है वो हमने company में आ, ये किया था, पुट किया था। तो ये जो सोर्सेज है वो हमारा company रिलेटेड बता रहा है कि ये जो GST रेट है वो कहाँ से कैच हो रहा है, तो company मास्टर से कैच हो रहा है as per the master of company. Okay, और जो मेरा एचएसएन है वो मुझे आ, हमने स्टॉक आइटम में डिफाइन किया था, तो यहाँ पे देखिए ब्रैकेट में आपको स्टॉक आइटम बता रहा है। तो इस सिंपल वे से आपको uh, जब भी आप एंट्री पास करोगे तो आपको कोई ट्रबल नहीं होगा कि जो एचएसएन है वो मेरा uh, किस सोर्स से कैच हो रहा है, या सेल से लेजर से आ रहा है, या मैंने company लेवल पे उसे पुट किया है। तो आप इजी वे से यहाँ पे डिटेल्स जो पुट कर पाओगे। इफ अगर आप ट्रांजैक्शन पास कर रहे हो और आपको यहीं पे GST रेट के पॉपअप पे ही आपको डिटेल्स को चेंज करना है या GST रेट को मॉडिफाई करना है, तो आप यहीं से भी ये रेट को मॉडिफाई कर पाओगे। स्पेसिफाइड डिटेल्स यह करके आपको रेट को चेंज करके आप ट्रांजैक्शन को सेव कर पाओगे। तो इस सिंपल वे से आप जो GST रेट और एचएसएन है वो एसएससी है, वो आप डिफाइन कर पाओगे। हम मूव करते हैं next features, enhancement to voucher numbering. तो Tally 3.0 में वाउचर नंबरिंग को भी एनहांस किया है। जैसे ओल्डेस्ट वर्जन में हम सीक्वेंस के थ्रू ट्रांजैक्शन को पास करते थे, जैसे वन टू थ्री है। अभी बाय मिस्टेकली मैंने second number of voucher transaction को डिलीट कर दिया, तो मेरे जो सारे वाउचर नंबरिंग जो होते थे वो शफल हो जाते थे, राइट। और हमें बहुत कुछ चेंजेस चेक करना पड़ता था कि कौन सा ट्रांजेक्शन है वो डिलीट हुआ है, और बहुत ट्रबल्स हमने फेस करने पड़ते थे। बट Tally 3.0 ने ये जो डिफिकल्टी को सॉल्व किया है और वाउचर नंबरिंग को एनहांस किया है। तो हम एक लाइव डेमो भी देखेंगे, ट्रांजैक्शन को डिलीट करेंगे और चेक करेंगे कि वो कैसे होगा, राइट। तो डे बुक में चले जाते हैं, यहाँ पे पीरियड मैं पुट कर देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो मेरे नंबर्स है वो मेरे सीक्वेंस से है, राइट। तो यहाँ पे कोई भी एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन को हम डिलीट करेंगे और हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे मैं जो नंबर फाइव है वो ट्रांजैक्शन को मैं डिलीट कर देती हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे कि मैंने नंबर फाइव को डिलीट किया, बट जो मेरे फाइव के बाद के जो ट्रांजैक्शन है वो सफल नहीं हुए हैं, वो एज इट इज ही है, सिर्फ मेरा नंबर फाइव जो है वो डिलीट हुआ है। तो इस सिंपल वे से हमें पता चल जाएगा कि हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो कहीं बाय मिस्टेकली डिलीट हुआ है, ठीक है। तो आ, हम एक वाउचर को इंसर्ट भी करेंगे, हम एंटर करेंगे और जानेंगे कि वो नंबर फाइव पे हम ट्रांजैक्शन को पास कर पाते हैं या नहीं। तो जैसे ही इंसर्ट करेंगे वो आ, हमने ट्रांजैक्शन यहाँ पे सेवन लास्ट था तो हमने इंसर्ट किया, यहाँ पे एट नंबर का वाउचर ऐड कर दिया है। बट हमने जो नंबर फाइव का डिलीट किया है उसके डिटेल्स जानने के लिए आपको चले जाना है मोर डिटेल्स। जैसे ही आप मोर डिटेल्स पे चले जाएँगे, वाउचर नंबर डिटेल्स यहाँ पे आपको शो हो रही होगी। जैसे ही आप एंटर करोगे तो एक स्क्रीन पॉपअप होगा, वाउचर नंबर्स डिटेल्स। यहाँ पे ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा सिलेक्ट अनयूज्ड वाउचर नंबर्स। जैसे ही आप एंटर करोगे तो जो भी मेरे डिलीट किए हुए जो नंबर्स है, ठीक है, जो ट्रांजेक्शन्स है उसके नंबर्स मुझे यहाँ पे हाईलाइट हो रहे होंगे। जैसे मैंने टू कर दिया था, उसके बाद मैंने लाइव अभी फाइव किया है, तो वही नंबर को यूज करेंगे। तो जैसे हम एंटर करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि वही पर्टिकुलर जो सीरीज है वो मैं यूज कर पाऊँगी। तो हम एक ट्रांजैक्शन भी यहाँ पे पास करेंगे तो इजी वे से वो ट्रांजैक्शन भी पास हो जाएगा। जैसे ठीक है, तो ये देखिए जो नंबर फाइव हमने डिलीट किया था वही नंबर को यूज करके आप ट्रांजैक्शन भी पास कर सकते हो। तो Tally 3.0 में वो वाउचर नंबरिंग है वो इजी और सिमिलर वे से यहाँ पे हमें दिया है। तो अभी अगर कोई भी ट्रांजैक्शन आप डिलीट कर रहे हो या आपको इंसल्ट या तो बाय मिस्टेकली डिलीट हो रहा है तो वो जो शफल्स जो हो रहे थे अभी वो नहीं होंगे और वही वाउचर नंबरिंग को यूज करते हुए आप क्या ट्रांजैक्शन को पास कर पाओगे। तो हम मूव करते हैं नेक्स्ट फीचर्स पे। आ, हमने थ्री टू फोर फीचर्स देखे। नेक्स्ट है quick access to business information with report filter. It means filter option means जैसे ओल्डर वर्जन में हमें कोई टर्म्स या कोई भी फील्ड सर्च करनी होती थी तो हमें रेंज अप्लाई करना पड़ता था, राइट? तो बट अभी Tally 3.0 में हम वो फिल्टर ऑप्शन को यूज करके इजी रिपोर्ट में फील्ड सर्च कर सकते हैं। जैसे Tally में एक ऑप्शन दिया गया है फिल्टर, हम एक एग्जांपल लेंगे और हम जानेंगे कि वो फिल्टर को कैसे यूज होगा, ओके? तो एज अ अकाउंटेंट मुझे ये जानना है कि आज के दिनों में मैंने कितने ऐसे ट्रांजैक्शन है जो मैंने कैश टर्म फील्ड करके यूज किए हुए हैं, राइट? तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है अप्लाई फिल्टर। जैसे ही आप अप्लाई फिल्टर पे एंटर करोगे तो आपको एक फिल्टर यहाँ पे ओपन होगा, अप्लाई फिल्टर ऑन वाउचर्स, तो लुक फॉर कैश। तो यहाँ पे मैं एक जो मेरा टर्म है वो मैं फिल कर दूँगी और मैं एंटर कर देती हूँ। एक मिनट, मैंने पीरियड नहीं यहाँ पे मेंशन किया। तो यहाँ पे देखिए ऊपर आपको शो हो रहा होगा फिल्टर अप्लाई। इट मीन्स ये इतने सारे ट्रांजैक्शन है जिसमें कैश टर्म्स यूज हुआ है, ओके? तो ये मेरे जितने भी ट्रांजैक्शन में आपने कहीं पे भी वो कैश फील्ड को यूज किया है या पंच किया है या लेजर्स है या नरेशन है, ओके? तो ये आपको यहाँ पे फिल्टर देगा। यहाँ पे इन डिटेल चेक करने के लिए आपको यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लेना है और फिल्टर डिटेल्स, अप्लाई फिल्टर के नीचे एक ऑप्शन दिया गया है फिल्टर डिटेल्स। जैसे ही आप एंटर करोगे आपको इन डिटेल ये बताएगा कि इस जो ट्रांजैक्शन है इसमें लेजर नेम में ये कैश टर्म्स का फील्ड हुआ था, लुक फॉर कैश, ठीक है। ये हमने सेकंड चेक कर लेते हैं, इसमें हमने कहाँ यूज किया है, तो लेजर नेम में हमने यहाँ पे फिर से ये यूज किया है। इफ अगर आपने यहाँ पे नरेशन में पुट किया होगा यहाँ पे। जैसे हम एक लाइव देख लेंगे, मैंने यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए, तो जो नरेशन में भी आप जो टर्म यूज करोगे वो भी वो यहाँ पे सर्च करके आपको दिखाई देगा और वो डिटेल्स भी आप जान पाओगे, राइट। तो ये हमने एक बेसिक फिल्टर देखा। अभी हम जाने कि एज अ सीए मुझे ये जानना है कि आज के जो मेरे मैंने ट्रांजैक्शन पास किए थे तो ट्वेंटी थाउजेंड के कितने लेस देन है, ट्वेंटी के नीचे कितने ट्रांजैक्शन है जो मैंने पास किए हैं या मुझे जो अकाउंटेंट ने पास किए वो मुझे देखना है। तो आपको फिर से अप्लाई फिल्टर पे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे एक मल्टी फिल्टर करके ऑप्शन दिया है लेफ्ट हैंड साइड पे, वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो आप यहाँ पे लिस्ट ऑफ फील्ड्स यहाँ पे शो हो रही होगी, आपको जो भी सर्च करना है आप यहाँ पे सर्च कर सिलेक्ट करना है और सर्च करना है। तो हम एक यहाँ पे lesser than end of the list कर लेंगे। तो यहाँ पे ये फिल्टर अप्लाई हो चुका है और जितने भी मेरे ट्वेंटी थाउजेंड के लेस के ट्रांजैक्शन है वो यहाँ पे मुझे शो हो रहे हैं। ओके, तो एक इजी वे से ये अप्लाई फिल्टर का यूज करते हुए आप ट्रांजैक्शन को कुछ भी सर्च करना है या टर्म सर्च करनी है या किसी लेजर के पार्टी का नाम सर्च करना है तो आप ये कर सकते हो, राइट। तो थर्ड एग्जांपल लेंगे कि एज अ मैनेजर मुझे ये जानना है एज अ स्टॉक मैनेजर कि अ, मेरे जो स्टॉक आइटम है वो पर्टिकुलर एक एच एस एन कोड किस किस स्टॉक आइटम में यूज हुआ है। तो जैसे ही हमने डे बुक में देखा, यहाँ पे भी अप्लाई फिल्टर का ऑप्शन दिया गया है। स्टॉक आइटम वाइज सिलेक्ट कर लेंगे और अप्लाई फिल्टर करेंगे। तो यहाँ पे फील्ड हम एच एस एन के रिलेटेड सर्च कर रहे हैं, तो जो भी लिस्ट ऑफ फील्ड्स होगा वो हमें सिलेक्ट कर लेना है इक्वल टू, और जो भी हमारा एच एस एन है वो हमें यहाँ पे पुट कर लेना है। तो जैसे ही आप एंटर करोगे फिल्टर अप्लाई होगा और जो मैंने ट्रांजे जिस स्टॉक आइटम में मैंने ये एच एस एन को पुट किया है, फिल्टर डिटेल्स करके एंटर करेंगे तो ये आपको दिखाई देगा कि आपका जो एच एस एन है वो थ्री फोर फाइव सिक्स ये वाले स्टॉक आइटम में यूज किया है। तो ये हमने थ्री टाइप्स के अलग-अलग एग्जाम्पल लिए, तो वैसे ही आप सर्च कर पाओगे as a stock item stock summary में भी। तो ये एक इजी फीचर्स उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। हम मूव करेंगे हमारे नेक्स्ट फीचर्स में।
Reconciliation transaction in GSTR one, GSTR two A and GSTR two B. तो आप सभी जानते हैं जैसे GST अभी Tally में GSTR 2A और GSTR 2B को Tally से ही ट्रांजैक्शन को रिकंसाइल कर सकते हैं। तो जो भी आपके GST portal पे GSTR 2A और GSTR 2B का डेटा है वो जेसन फाइल को हमें डाउनलोड कर लेना है। वही जेसन फाइल को हम GST report की Tally में GST report की हेल्प से हमें इंपोर्ट करेंगे और जैसे ही इंपोर्ट होगा तो एक रिकंसाइल ट्रांजैक्शन मतलब दो स्टेटस यहाँ पे ओपन होंगे। यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे होंगे not reconciled, it means जो आपके पोर्टल का डेटा होगा और जो आपका Tally का डेटा है वो मैच नहीं हो रहा है, तो वो आपको not reconciled करके स्टेटस शो करेगा आपके ट्रांजैक्शन के बाजू में, राइट। और जो रिकनसाइल्ड है it means कि आपका जो पोर्टल का GST portal का डेटा और आपका Tally में पास किया हुआ जो ट्रांजैक्शन है वो मैच कर रहे हैं, वो ट्रांजैक्शन में कोई भी मिसमैच नहीं है, तो वो आपको रिकनसाइल्ड यहाँ पे शो करेगा। तो ये पूरा जो GSTR 2A और 2B है वो हम इंपोर्ट करेंगे और हम देखेंगे कि वो स्टेटस कैसे अपडेट होगा। तो GST report के लिए हम डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में चले जाएँगे या तो गो टू में आप सर्च कर सकते हो। तो रिकंसाइल रिपोर्ट के नीचे आपको GSTR two A one reconcile, GSTR two A, GSTR two B दिखाई दे रहा होगा। आज हम टू ए और टू बी अपलोड करेंगे और जानेंगे, राइट। तो GSTR 2A हम एंटर कर लेते हैं। जैसे ही आप एंटर करोगे ऊपर इंपोर्ट का ऑप्शन है, इंपोर्ट को आपको एंटर कर लेना है। यहाँ पे GST returns पे चले जाना है, राइट। तो जिस अब हमने ब्रांच वाइज यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया था, तो जिस ब्रांच का आपको रिकंसाइल करना है वही ब्रांच को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ और GSTR 2A है या टू वन टू बी, तो टू ए को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। जो भी आपने अपने GST portal से JSON को डाउनलोड किया होगा, जिस फोल्डर में आपने उसे सेव किया होगा वही फोल्डर का पाथ हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, राइट। तो ये जो पाथ मैंने यहाँ पे डाउनलोड करके फाइल्स रखे हैं वो पाथ को मैं कॉपी करके Tally में यहाँ पे एंटर कर देती हूँ।
तो जैसे ही आप एंटर करोगे, आपने जो जहाँ पे सेव किया होगा वही जेसन फाइल Tally रीड करेगा और आपको एंटर कर लेना है। जैसे ही एंटर करोगे, आ, ये रिकनसाइल्ड प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। जैसे ही एंटर करोगे तो आपको यहाँ पे एक जो रिकनसाइल और अनरिकनसाइल्ड स्टेटस है वो यहाँ पे शो होगा। तो हमने मई का किया था, तो हम मई का यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए जो मेरे आपको स्टेटस यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, रिकनसाइल्ड अनरिकनसाइल्ड, राइट। तो यहाँ पे रिकनसाइल्ड पे एंटर करोगे, इट मीन्स ये जो मेरे ट्रांजैक्शन है वो मेरे पोर्टल से और ये आ, मैंने जो Tally में पास किए हुए उससे मैच हो गए हैं, इसलिए ये सारे ट्रांजैक्शन रिकनसाइल्ड बता रहे हैं। और जो अनरिकनसाइल्ड है तो वो जो 13 या 12 ट्रांजैक्शन है वो क्यों अनरिकनसाइल्ड है वो आपको यहाँ पे इन डिटेल भी बताएगा। जैसे ये मिसमैचेस है या अवेलेबल ओनली इन बुक्स, मतलब सिर्फ आपने Tally में ही पास किए हैं या पोर्टल पे तो ये ट्रांजैक्शन है ही नहीं। तो इस सिमिलर रीजन से आप इजी वे से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि जो मेरे ट्रांजैक्शन है वो क्यों अनरिकनसाइल्ड में चले गए हैं, क्यों मिसमैचेस हुए हैं। ओके, तो इस इजी और सिमिलर वे से आप जेसन को इंपोर्ट करके आप GSTR-2A को रिकनसाइल कर सकते हैं। तो हमने GSTR-2A reconcile देखा, सिमिलर वे से ही GSTR-2B भी रिकनसाइल करना है, इंपोर्ट में चले जाना है, GST रिटर्न, और जो भी स्टेट का या जो भी रजिस्ट्रेशन जो भी ब्रांच का आपको उसको रिकनसाइल करना है उसे सिलेक्ट कर लेना है। सेम जो फाइल पाथ था वो मैंने यहाँ पे पुट किया। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेरे जेसन फाइल यहाँ पे शो हो रही है। एंटर कर लेते हैं। जैसे ही एंटर करोगे मेरा डेटा जो है वो रिकनसाइल हो रहा है। तो यहाँ पे देख पा रहे होगे जो मेरे रिकनसाइल ट्रांजैक्शन है, तो मेरे 41 जो ट्रांजैक्शन है वो रिकनसाइल हो चुके हैं, 16 मेरे अनरिकनसाइल्ड है। तो आप जैसे ही यहाँ नीचे आप देख पा रहे होगे वो मेरे को रीजन भी बता रहा है कि क्यों जो मेरे ट्रांजैक्शन है वो अनरिकनसाइल्ड है। जैसे ही आप एंटर करोगे इन डिटेल आप जान पाओगे कि क्या इसमें मिसमैचेस है या डेट या अमाउंट या टैक्स, ठीक है। ये जैसे ही आप सॉल्व करोगे आपके ट्रांजैक्शन है वो रिकनसाइल हो जाएँगे, राइट। तो इस सिमिलर और इजी वे से टू ए और टू बी आप रिकनसाइल कर सकते हो। तो हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड।
तो हमने न्यू अपडेट्स जो भी Tally 3.0 में आए हैं वो हमने डिस्कस किए। हमने Tally में भी लाइव देखा कि वो कैसे इम्प्लीमेंट होते हैं और किस इजी वे से हम वो फीचर्स को यूज़ कर पाएँगे, राइट। तो अभी हम देखेंगे कि Tally 3.0 में अपडेट के साथ भी जो न्यू टर्म्स है वो इम्प्रूव हुए हैं। जो इश्यूज हम फेस करते थे वो सारे इश्यूज रिसॉल्व हुए हैं, जैसे e invoicing mismatch and modified. हम ई इनवॉइस हम जब पास करते थे, ओके, पास करने के बाद अगर उस इनवॉइस में कोई भी मॉडिफिकेशन हुई है तो वो तुरंत मॉडिफाई में चला जाता था और हम हमें आइडिया ही नहीं होता था कि वो इनवॉइस में हमने क्या मिसमैचेस या क्या मॉडिफिकेशन किया है। तो अभी Tally 3.0 हमें ये स्पेसिफाई करेगा कि क्या कौन से टर्म्स हमने यहाँ पे मिसमैचेस कर दिए हैं या मॉडिफाई किए हैं, ठीक है। तो हम ये भी जानेंगे कि कैसे होगा। तो एक्सचेंज में इनवॉइसिंग में चले जाते हैं। जैसे ही मैंने यहाँ पे पीरियड्स को एंटर किया, यहाँ पे देखिए voucher information mismatch with QR code, right. जैसे ही मैं एंटर करूँगी यहाँ पे आपको एक रेड हाईलाइटेड शो हो रहा होगा। इट मीन्स ये मुझे ये बता रहा है कि आपने जो इनवॉइसिंग किया है उसके बाद आपने वो ट्रांजैक्शन में क्या चेंजेस किए हैं। जो भी आपको रेड हाईलाइटेड में शो हो रहा है वो ट्रांजैक्शन हो जाने के बाद मॉडिफिकेशन जो की है वो टर्म्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। वही टर्म्स आप क्लियर कर दोगे, जो हम पहले आपने पास किया था वही टर्म्स आप यहाँ पे पुट कर लोगे। तो ये जो एरर है voucher information mismatch with QR code, इसमें से आपका ट्रांजैक्शन फॉर आईआरएन जनरेशन या तो आईआरएन जनरेटेड में ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये एक ऑप्शन जो है वो 3.0 में उन्होंने इम्प्रूव किया है और वो बहुत इम्पोर्टेंट है, राइट। तो हम मूव करेंगे सेकेंड ऑप्शन इस data splitting error. It means कि हम हमारा जो फाइनेंशियल ईयर का डेटा स्प्लिट करते थे तभी हमें बहुत सारे क्लाइंट्स को ये एरर फेस हुआ था एमयूवी का, वो एरर का सॉल्यूशन उन्होंने दिया है। अभी जब आप डेटा स्प्लिट करोगे तो वो एरर आपको नहीं यहाँ पे शो होगा, वो इजी वे से आप डेटा स्प्लिट कर सकोगे। थर्ड वन है माइग्रेशन एंड रिपेयर एक्सपीरियंस। जब भी कोई डेटा माइग्रेट करते थे या रिपेयर करते थे हमें बहुत टाइम लगता था, हमें टर्म्स भी पता नहीं होते थे, राइट। हमने बहुत बार अ, हमारे ओल्डर वर्जन से न्यू वर्जन में डेटा को माइग्रेट किया। अभी Tally 3.0 में जैसे ही आप डेटा को माइग्रेट करेंगे, हम ये लाइव देखेंगे एक डेटा को माइग्रेट करके कि वो कैसे शो होगा। एक मिनट।
तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि मेरे पास जो डेटा है वो ओल्डेस्ट वर्जन का है। यहाँ पे मुझे माइग्रेशन रिक्वायर्ड बता रहा है। ओके, जैसे ही आप एंटर करोगे और यहाँ पे माइग्रेट पे क्लिक करोगे, मेरा जो डेटा है वो माइग्रेट हो गया। डेटा माइग्रेट होने के बाद आपका जो डेटा है वो आ, किस आ, कितने उसमें मास्टर्स थे, कितने ट्रांजैक्शन थे, वो डेटा के में क्या इंफॉर्मेशन थी, वो सारी इंफॉर्मेशन Tally है अभी वो आपको पॉपअप करेगा और वो आपको बताएगा कि आपके बिफोर माइग्रेशन में इतने थे, आफ्टर माइग्रेशन में इतने ऐड हुए हैं, या तो फिर कोई भी माइग्रेशन में अगर आपका डेटा लॉस हो रहा है, जैसे कुछ भी कोई भी चेंजेस हो रहे हैं, तो वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, राइट। तो एक इजी कंप्लीट अपने को आ, आ, हमें सबको एक पिक्चर होगा कि ये जो मेरा डेटा माइग्रेट हो रहा है वो किस वे से हो रहा है, राइट। हमारा फोर्थ वन है ई वे बिल फॉर्मेट्स। तो आ, सभी को ये होता था कि ई वे बिल में जो पोर्टल हमें ई वे बिल का प्रिंट देता था, बहुत सारे कस्टमर्स ऐसे थे कि और Tally से वो प्रिंट और वो फॉर्मेट क्यों नहीं जनरेट होता, बट अभी Tally 3.0 में ये इम्प्रूवमेंट हुआ है। आप Tally से ही ई वे बिल जो पोर्टल का फॉर्मेट होता था वही आप यहाँ पे आ, ये कर पाओगे, प्रीव्यू कर पाओगे। तो हम वो भी देखेंगे। तो एक्सचेंज में जाके हम सेंड फॉर ई वे बिल में चले जाते हैं और पीरियड को यहाँ पे हम एंटर कर लेंगे। तो यहाँ पे हम एक प्रिंट प्रीव्यू करेंगे और जानेंगे कि वो ऑप्शन, ये हमारा Tally से जो राइट, तो ये हमारा जो Tally से ई वे बिल जनरेट होता था वो वाला फॉर्मेट है, राइट। बट जो पोर्टल से ई वे बिल जनरेट होता है वो फॉर्मेट पूरा डिफरेंट है। तो वो फॉर्मेट भी आप अभी Tally से प्रिंट कर पाओगे। तो वो ऑप्शन को एनेबल करने के लिए आपको कॉन्फ़िगरेशन में चले जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है format of e way bill, right. तो ये डिटेल को आप जैसे ही एंटर करोगे और रेगुलर करोगे और प्रीव्यू प्रिंट देखोगे तो ये आपका पोर्टल से जो ई वे बिल का फॉर्मेट जनरेट होता था वही यहाँ पे शो हो रहा है, राइट। तो ये एक इम्प्रूवमेंट उन्होंने की है 3.0 में।
सेकेंड लास्ट है GST report. Means GST report जब हम ओपन करते थे और हम पीरियड हमने थ्री मंथ्स, फोर मंथ्स या सिक्स मंथ्स का हमने यहाँ पे एंटर किया है, तो वो जीएसटी रिपोर्ट सर्चिंग ही होता रहता था। बट अभी उन्होंने उसमें भी इम्प्रूवमेंट किए हैं। अभी जब आप 3.0 अपडेट करेंगे और जीएसटी रिपोर्ट में वास्ट पीरियड एंटर करेंगे तो वो जो सफरिंग है या सर्चिंग है वो आपको क्विक विद इन अ सेकेंड्स में रिपोर्ट को ओपन करेगा, right. Improvement in remote access, mean remote access से आप सेल्स इनवॉइस में आप अपना जीएसटी डिटेल्स या तो ई वे बिल डिटेल्स आप नहीं देख पाते थे जब भी आपकी कंपनी रिमोटली कनेक्ट होती थी, या तो फिर आप रिमोट यूजर हो, टैली रिमोट यूजर, राइट। तो अभी आप uh, वो देख पाओगे, आप सेल्स इनवॉइस में जो भी जीएसटी डिटेल्स है या तो आप ई वे बिल के डिटेल्स है, ये भी आप यहाँ पे देख पाओगे, राइट।